नमस्कार, मैं हूं यास्मीन। सुशांत सिंह राजपूत की मौत के बाद स्टार किड्स को nepotism के नाम पर काफी ट्रोल किया जा रहा है, जिसमें आलिया भट्ट भी शामिल हैं। सोनम कपूर, सोनाक्षी सिन्हा से लेकर कई स्टार्स ने इस मुद्दे पर अपनी चुप्पी तोड़ी, लेकिन आलिया भट्ट अब तक खामोश हैं। अब nepotism पर फिल्म मेकर R. Balki का भी बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने आलिया भट्ट और Ranbir kapoor को सपोर्ट करते हुए उन्हें बेहतर एक्टर बताया। और R. Balki ने एक लीडिंग वेबसाइट से बातचीत में कहा, इस बात से बिल्कुल इनकार नहीं किया जा सकता कि ये हर जगह है। जरा महिंद्रा और अंबानीज के बारे में सोचिए, उनके पिता ने उनके हाथों में अपना बिजनेस सौंपा और किसी ने कुछ कहा। मुझे नहीं लगता कि मुकेश अंबानी के अलावा ये बिजनेस किसी और को संभालना चाहिए था। सोसाइटी में ये हर जगह होता है, बल्कि सब्जी वाला, ड्राइवर तक भी अपना बिजनेस अपने बच्चों के हाथों में ही सौंपते हैं। ये बेवकूफ़ी वाली बहस है। हम एक आज़ाद सोसाइटी में रहते हैं। R. Balki ने आगे कहा, अब सवाल ये उठ रहा है कि क्या स्टार किड्स को ज़्यादा फ़ायदा मिलता है? तो हाँ, हर चीज़ के दो पहलू होते हैं, फ़ायदा भी और नुकसान भी। मैं सिर्फ एक आसान सवाल पूछना चाहता हूँ आलिया भट्ट और Ranbir kapoor से, बेहतर एक्टर ढूंढ कर ला दीजिए, फिर इस पर बहस करेंगे। ये बहस उन लोगों के लिए सही नहीं बैठती जो एक अच्छे अभिनेता हैं। इस बात को समझिए कि ऑडियंस को बिना टैलेंट वाला कोई भी स्टार पसंद नहीं है। कभी कभी ऑडियंस खुद भी स्टार किड्स को ही पर्दे पर देखना चाहते हैं। उन्हें पहला मौका मिलता है और आगे की मेहनत उन्हें भी खुद करनी पड़ती है। मैं इस बात से सहमत हूँ कि आउटसाइडर को फिल्म इंडस्ट्री में कदम रखने के लिए ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, लेकिन टैलेंट से मौका मिलता है। R. Balki की बातों से तो ऐसा ही लग रहा है कि उन्होंने nepotism का रोना रोने वाले स्टार्स पर निशाना साधा है और कहा है कि रणबीर और आलिया से बेहतर एक्टर ले आओ, फिर इस मुद्दे पर बात करेंगे। बता दें कि बॉलीवुड में अगर किसी ने nepotism पर सबसे पहले खुलकर बात की है तो वो हैं kangana ranaut. ऐसे में अब देखने वाली बात यह होगी कि R. Balki के इस स्टेटमेंट पर कंगना कैसे रिएक्ट करती हैं।
सुशांत सिंह राजपूत की मौत ने हम सबको झिंझोड़ के रख दिया है, मगर कुछ लोग जो इस चीज़ में माहिर हैं कि कैसे एक पैरेलल नैरेटिव चलाना है, वो इस तरह से चला रहे हैं कि हाँ, जिनका दिमाग कमज़ोर होता है वो ये डिप्रेशन में आते हैं और सुसाइड वगैरह कमिट करते हैं। जो बंदे ने स्टैनफोर्ड की स्कॉलरशिप, वो रैंक होल्डर है in his entrance for engineering, उसका दिमाग कमज़ोर कैसे हो सकता है? अगर आप देखें उनके कुछ लास्ट पोस्ट, वो क्लियरली कह रहे हैं कि लोगों को बैक कर रहे हैं कि प्लीज़ मेरी फिल्में देखो, मेरा कोई गॉड फादर नहीं है, मुझे निकाल दिया जाएगा इस इंडस्ट्री से। अपने इंटरव्यू में वो जाहिर कर रहे हैं कि मुझे क्यों नहीं ये इंडस्ट्री अपनाती है, I feel like a left over. तो क्या इसमें इस हादसे की कोई बुनियाद नहीं है? किस तरह से अगर किसी और स्टार किड ने इस तरह से 6-7 के साल के स्पैन में काय पोचे जैसे उनको कोई डेब्यू की कोई एक्नॉलेजमेंट, कोई अवार्ड नहीं मिला, या केदारनाथ या धोनी या छिछोरे जैसी फिल्म, एक गली बॉय जैसी एक वाहियात फिल्म को सारे अवार्ड मिलते हैं। Chhichhore is the best film and the best director, उनकी फिल्म को कोई एक्नॉलेजमेंट नहीं। हमें आपसे कुछ नहीं चाहिए, हमें आपकी फिल्में नहीं चाहिए, लेकिन जो हम खुद करते हैं आप हमारे एक्नॉलेजमेंट क्यों नहीं हमें देते हैं? मुझे इनकी फिल्में, मैं जो खुद फिल्में डायरेक्ट करती हूँ, वो उनको सुपरहिट फिल्मों को ये फ्लॉप घोषित करते हैं। मुझ पर 6 केसेस क्यों डाले गए, क्यों मुझे जेल में डालने की कोशिश की गई? और मुझे इनके जो चमचे जर्नलिस्ट हैं वो सुशांत जैसे लोगों पे जो ब्लाइंड आइटम्स लिखते हैं कि वो साइकोटिक है, न्यूरोटिक है, एडिक्ट है। संजय दत्त की एडिक्शन तो आपको बहुत क्यूट लगती है। वो लोग मुझे मैसेज करते हैं कि तुम्हारा बहुत डिफिकल्ट टाइम है, तुम ऐसा वैसा स्टेप मत उठा लेना। ऐसा क्यों कहते हैं मुझे? ये क्यों मेरे दिमाग में डालना चाहते हैं कि आप सुसाइड कर लीजिए? तो ये सुसाइड थी कि ये प्लान मर्डर था। लेकिन सुशांत की गलती यही है कि वो उनकी बात मान गया। उन्होंने कहा तुम वर्थलेस हो, वो मान गया। उसने he didn't remember what his mother told him. उन्होंने कहा कि तुम्हारा कुछ नहीं होगा, वो मान गया। वो चाहते ही ये है कि वो इतिहास लिखे और ये लिखे कि सुशांत कमजोर दिमाग का था। वो ये नहीं बताएंगे कि क्या सच्चाई क्या है। तो हमें ये डिसाइड करना है कि who will write the history, we will decide.